Hello students, welcome to dsaraswatiacademy। आज हम class 10 के इंग्लिश के सेकेंड चैप्टर ram lakshman parshuram samvad का फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे हिंदी में। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। इसका पहला भाग है, नाथ शंभु धनु भंजनी हारा, होयही केऊ एक दास तुम्हारा। आयेसु कह कहिया किन मोही, सुनी रिसाई बोले मुनि कोही। सेवकु सो जो करे सेवकाई, अरि करनी करी करिया लहराई। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा। सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न त मारे जयहि सब राजा। सुनी मुनि वचन लखन मुसुकाने, बोले परसु धरही अवमाने। बहु धनुही तोरी लरिकाई, कबहु न असि रिस कीन्ही गोसाई। ये ही धनु पर ममता के ही हेतु, सुनी रिसाई का भृगुकुल केतु। इसका मतलब है श्री राम जी के द्वारा शिव धनुष तोड़े जाने के कारण जब परशु-, परशुराम जी क्रोधित हो जाते हैं, तब उनके क्रोध को देखकर, अ, जनक जी के दरबार में सभी लोग भयभीत हो गए। तो श्री राम ने आगे बढ़कर परशुराम जी से कहा कि हे नाथ, भगवान शिव के धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा। आपकी क्या आज्ञा है, आप मुझसे क्यों नहीं कहते? राम के वचन सुनकर क्रोधित परशुराम जी बोले, सेवक वो कहलाता है जो सेवा का कार्य करता है। शत्रुता का काम करके तो लड़ाई ही मोल ली जाती है। कहने का तात्पर्य यह है कि आप किसी को कष्ट देकर उसको खुशी नहीं दे सकते। हे राम, मेरी बात सुनो। जिसने भगवान शिव जी के इस धनुष को तोड़ा है वह सहस्रबाहु के समान मेरा शत्रु है। अर्थात जिसने भी भगवान शिव के धनुष को तोड़ा है उसकी चाहे हजार भुजाएं हो, वह फिर भी मेरा शत्रु है। फिर वो राजसभा की तरफ देखते हुए कहते हैं कि जिसने भी शिव धनुष तोड़ा है वह व्यक्ति खुद बखुद इस समाज से अलग हो जाए, नहीं तो यहाँ उपस्थित सभी राजा मारे जाएंगे। परशुराम जी के इन क्रोधपूर्ण, अ, वचनों को सुनकर लक्ष्मण जी मुस्कुराए और परशुराम जी का अपमान करते हुए बोले, हे गोसाई, गोसाई का मतलब संत, ठीक है, हे गोसाई, बचपन में हमने ऐसे छोटे-छोटे बहुत से धनुष तोड़ डाले थे, किंतु ऐसा क्रोध तो कभी किसी ने नहीं किया जिस प्रकार आप कर रहे हैं। इस धनुष पर आपकी इतनी ममता क्यों है?
लक्ष्मण की इस जो है ताना भरी बातों को सुनकर परशुराम जी क्रोधित स्वर में बोले, अरे राजा के पुत्र, मृत्यु के वश में होने से तुझे यह भी होश नहीं कि तू क्या बोल रहा है। तू संभल कर नहीं बोल रहा है, तुम सोच कर नहीं बोल रहा है। समस्त विश्व में विख्यात भगवान शिव का यह धनुष क्या तुझे बचपन में तोड़े हुए धनुषों के समान ही दिखाई देता है? बचपन में जो तुमने धनुष तोड़े थे वो खिलौने मात्र थे और ये शिव जी का धनुष है। आगे है दूसरा भाग इसी का। लखन कहा हसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। का छति लाभु जुनू धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। छुअत टूट रघुपति हु ना दोसु, मुनि बिनु काज करी कतरोसु। बोले चितय परसु की ओरा, रे सठ सुने ही सुभाऊ न मोरा। बालकु बोली बधौ नहीं हो तो ही, केवल मुनि जड़ जानहि मोही। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, विपुल बार मही देवन दीन्ही। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलोकु महीप कुमारा। इसका मतलब है परशुराम जी का शिव धनुष की ओर इतना प्रेम देखकर और उसके टूट जाने पर इतना ज्यादा गुस्सा होता हुआ देखकर लक्ष्मण जी हंसकर परशुराम जी से बोले कि हे देव सुनिए, मेरी समझ के अनुसार तो सभी धनुष एक समान ही होते हैं। लक्ष्मण श्री राम की ओर देखकर बोले कि इस धनुष के टूटने से क्या लाभ है अथवा क्या हानि है, यह बात मेरी समझ में नहीं आ रही है। श्री राम जी ने तो इसे केवल छुआ था, लेकिन यह धनुष तो छूते ही टूट गया, फिर इसमें श्री राम जी का क्या दोष है? मुनिवर, आप तो बिना किसी कारण के क्रोध कर रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि लक्ष्मण जी परशुराम जी के क्रोध को बेमतलब का मान रहे थे, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि उस धनुष के साथ परशुराम जी के क्या भाव जुड़े थे। लक्ष्मण जी की व्यंग यानी कि ताना भरी बातों को सुनकर परशुराम जी का क्रोध और बढ़ गया और वह अपने फरसे की ओर देखकर बोले, अरे दुष्ट, क्या तूने मेरे स्वभाव के विषय में नहीं सुना? मैं केवल बालक समझकर तुम्हारा वध नहीं कर रहा हूं। अरे मूर्ख, क्या मुझे तू केवल एक मुनि समझता है? मैं बाल ब्रह्मचारी और अत्यंत क्रोधी स्वभाव का हूं। मैं पूरे विश्व में क्षत्रिय कुल के घोर शत्रु के रूप में प्रसिद्ध हूं। क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता है? मैंने अपनी इन्हीं भुजाओं के बल से पृथ्वी को कई बार राजाओं से रहित करके उसे ब्राह्मणों को दान में दे दिया था। हे राजकुमार, मेरे इस फरसे को देख जिससे मैंने सहस्रबाहु अर्थात हजारों लोगों की भुजाओं को काट डाला था। अरे राजा के बालक लक्ष्मण, तू मुझसे भिड़कर अपने माता पिता को चिंता में मत डाल, अर्थात अपनी मौत को ना बुला। मेरा फरसा बहुत भयंकर है, यह गर्भ में पल रहे बच्चों का भी नाश कर डालता है।
अर्थात मेरे फरसे की गर्जना सुनकर गर्भवती स्त्रियों का गर्भपात हो जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि परशुराम जी लक्ष्मण को समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि उन्हें जब क्रोध आता है तो वो किसी बालक को भी मारने से नहीं हिचकिचाते हैं, वो किसी को भी मार देते हैं। इसका तीसरा और आखिरी भाग है, बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनीसु महाभट मानी, पुनि पुनि में ही देखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू, इहाँ कुम्हड़ बतिया कोऊ नाही, जे तर्जनी देखी मरी जाही, देखिए कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना, भृगुसुत समुझी जेनेऊ बिलोकी, जो कछु कहूँ सहाँ रिस रोकी, सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन्ह पर न सुराई, बधे पापू अपकीरति हारे, मारत हूँ पा परिय तुम्हारे, कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा, व्यर्थ धरहूँ धनु बान कुठारा। इसका अर्थ है, परशुराम जी के क्रोध से भरे वचनों को सुनकर लक्ष्मण जी बहुत ही अधिक कोमल वाणी में हंसकर उनसे बोले कि हे मुनिवर, आप तो अपने आप को बहुत बड़ा योद्धा समझते हैं और बार बार मुझे अपना फरसा दिखाते हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि आप फूंक मारकर पहाड़ उड़ाना चाहते हैं, परंतु हे मुनिवर, यहाँ पर कोई भी सीताफल अर्थात कुम्हाड़े के छोटे फल के समान नहीं है जो तर्जनी उंगली को देखते ही मर जाए। मुनि जी, मैं आप मैंने आपके हाथ में फरसा और धनुष बाण देखकर ही अभिमान पूर्वक आपसे कुछ कहा था। कहने का तात्पर्य यह है कि एक क्षत्रिय ही दूसरे क्षत्रिय से अभिमान पूर्वक कुछ कह सकता है। जनेऊ से तो आप एक भृगुवंशी ब्राह्मण जान पड़ते हैं। इन्हें देखकर ही जो कुछ भी आपने कहा उसे सहन कर अपने क्रोध को रोक रहा हूं। हमारे कुल की यह परंपरा है कि हम देवता, ब्राह्मण, भगवान के भक्त और गाय, इन सभी पर अपनी वीरता नहीं दिखाया करते हैं, क्योंकि इन्हें मारने से पाप लगता है और इनसे हार जाने पर अपकीर्ति अथवा बदनामी होती है। इसलिए आप मारे भी तो भी हमें आपके पैर पकड़ने चाहिए। हे महामुनि, आपका तो एक एक वचन ही करोड़ों वज्रों के समान कठोर है। आपने व्यर्थ में ही फरसा और धनुष बाण धारण किया हुआ है। आपके धनुष और फरसे को देखकर अगर मैंने कुछ अनुचित कह दिया हो तो हे मुनिवर, आप मुझे क्षमा कीजिए। लक्ष्मण के यह व्यंग वचन सुनकर भृगुवंशी परशुराम क्रोध में आकर गंभीर स्वर में और भी गंभीर हो गए। तो यही था इसका तीसरा भाग का एक्सप्लेनेशन। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही ये वीडियो अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।